और गाइज कैसे आप लोग, तो काफ़ी सारे यूजर्स ने कमेंट्स किया भाई आईफोन का बैटरी replace करना चाहते हैं तो इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा बता रहे हैं, किसी जगह पे दस हज़ार, किसी जगह पे साढ़े नौ हज़ार, किसी जगह पे नौ हज़ार। तो एग्जैक्ट जो इसका प्राइस क्या है और कौन से जगह पे replace करना चाहिए तो आपके लिए वो सही रहेगा। आइए इस video के अंदर एक एक करके चेकआउट करेंगे। सबसे पहला भाई आईफोन का बैटरी replace कब करना चाहिए। अगर आपके आईफोन के अंदर बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो रहे हैं और आपको बैटरी बैकअप बहुत ही कम मिल रहा है तो इस जगह पे आप लोग बैटरी को replace कर सकते हैं। अगर आपके आईफोन के अंदर 80%, 90% के अंदर भी नाखुश है तो आपका बैटरी replace कर सकते हैं। तो एप्पल क्या करता है, 80% के जब ऊपर रहता है जैसे 85, 90, तो एप्पल बैटरी replace नहीं करता है। अगर आप पैसे भी देंगे तो वो लोग नहीं करेगा क्योंकि उनका पॉलिसी है। लेकिन अगर आपका बैटरी 100% है और आपका बैटरी लाइफ आपको एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे मिल रहे हैं, जितना बैटरी लाइफ आपको मिलना चाहिए उतना नहीं मिल रहा है, तो इस जगह पे फ्री कॉस्ट कर सकते हैं। ये एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है, ये हर एक आईफोन के अंदर नहीं, लाखों में या दो लाख तीन लाख डिवाइस में शायद एक दो निकल जाता है कभी कभी। तो इनकेस इसके अंदर जो है बैटरी replace करके देता है। लेकिन आपके आईफोन के अंदर बैटरी साइकिल काउंट कंप्लीट हो गया, 500 साइकिल, बैटरी का जूस निकल गया, आपको मिल रहा है एक घंटे दो घंटे, तो इस जगह पे आप लोग बैटरी को replace कर सकते हैं। और बैटरी replace का जो टाइम आपके फ़ोन के अंदर ही पॉपअप आ जाता है बैटरी स्टेटस के ऊपर ही, जो बैटरी सर्विस बोल के लिखा आएगा, तो बैटरी replace आप लोग कर सकते हैं। बैटरी का जो कंडीशन इस तरीके से होता है, 500 साइकिल कंप्लीट होने के बाद बैटरी का जो लाइफ वो ख़त्म हो जाता है और बैटरी होल्ड करने का जो कैपेसिटी वो नहीं रहता है। इसकी वजह से बैटरी लाइफ काफ़ी कम देखने मिलता है। और कुछ दिन पहले एक यूजर्स ने कमेंट्स किया था, उनके पास आईफोन एक्स है जो आईफोन 10, तो उसका बैटरी 70% के ऊपर आ गया और इंस्टा पे कॉल भी किया था, तो इसको क्या करना चाहिए क्योंकि बैटरी लाइफ उसको कम देखने मिल रहा है। और वो बोल रहे थे भाई गर्मी के अंदर यूज़ करता हूँ तो एक घंटे मुश्किल से आता है बैटरी लाइफ, क्योंकि बैटरी का जूस निकल गया तो इस जगह पे बैटरी replace करना पड़ता है, उनको वही बताया। लेकिन बहुत सारे यूजर्स कन्फ्यूजन हो गया, इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा देखने मिल रहा है। तो इसका जो एग्जैक्ट प्राइस कितना है इसको पहले चेकआउट कर लेते हैं। अगर आप एप्पल का ऑफिशियली स्टोर के अंदर जाके इसको चेंज करते हैं तो इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। अगर आईफोन एसी, आईफोन 7, 8 का बैटरी अगर चेंज करना चाहते हैं या 8 प्लस, तो इसका जो कॉस्ट है 6800 आपको पे करना पड़ेगा, तब इसका बैटरी replace कर सकते हैं। लेकिन जो पुराना बैटरी होगा एप्पल इसको ले लेगा, आपको नया बैटरी इंस्टॉल करके आपके आईफोन के अंदर देंगे। और इस जगह पे जो इसका पैकेजिंग वगैरह वाटर प्रूफ ये सही आपको देखने मिलता है। और इसके बाद आईफोन 10 से लेके आईफोन 13 प्रो मैक्स तक इसके बीच में जितने भी डिवाइस है, जैसे iPhone 10, 10R, 10X, 10X Max, iPhone 11 series, 12 series, 13 series, 13 series का जो प्रो मॉडल है, ये पूरे डिवाइस का अगर बैटरी आप लोग चेंज करना चाहते हैं, replace करना चाहते हैं, तो इसका जो कॉस्ट है 8800। तो ये आपको पे करना पड़ेगा एप्पल का ऑफिशियल स्टोर के अंदर। पुराना जो बैटरी होगा वो लोग इसको रख लेगा क्योंकि एप्पल को देना पड़ता है, तब इसका बैटरी आप replace कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपके पास आईफोन 14 सीरीज है, 15 सीरीज है, इसका बैटरी अगर आप replace करना चाहते हैं तो 9800 आपको पे करना पड़ेगा। तो 14 सीरीज तो ठीक है, 15 सीरीज का बैटरी अभी कोई चेंज नहीं करेगा क्योंकि एक साल तक हुआ नहीं। तो अगर आपके पास iPhone 14, 14 plus, 14 pro, 14 pro max है, इसका बैटरी replace करेंगे तो 9800 आपको पे करना पड़ेगा। तो भाई एप्पल ऑफिशियल स्टोर के अंदर प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, आप लोग एप्पल ऑथोराइज सर्विस सेंटर के अंदर जा सकते हैं, इसके अंदर प्राइस काफ़ी कम है। और इस जगह पे replace जब कराएंगे आपका जो कंडीशन फ़ोन का वो सही रहता है, इसका पैकेजिंग, ताकि वाटर प्रूफ आपको देखने मिले। और कोई लोकल अच्छा टेक्निकल है उनके पास जा सकते हैं, अगर इस तरीके से कर सकते हैं एप्पल के जैसा तो उनके पास भी जा सकते हैं। लोकल भी अच्छे अच्छे टेक्नोलॉजी उनके पास भी है। और बैटरी जो है ओरिजिनली देखना, जैसे फॉक्सकॉन का या दूसरा ब्रांड का ओरिजिनली अगर है तो लगाना, डुप्लीकेट वगैरह मत लगाना। तो मैं इस जगह पे रिकमेंड आपको करूँगा जो एप्पल का ऑफिशियल स्टोर के अंदर ही जाइए, जो एप्पल ऑथोराइज जो सर्विस सेंटर है उसके अंदर भी जाएंगे तो आपका जो है पैकेजिंग भी सही होगा, बैटरी कॉस्ट भी थोड़ा कम रहेगा। तो कितना कॉस्ट है वो एक बार चेकआउट कर लेते हैं। मैं एप्ट्रॉनिक्स के अंदर चेक किया, आईसेंस के अंदर चेक किया कॉल करके, तो उन्होंने जो है सेम प्राइस बताया। तो कितना प्राइस है वो चेकआउट कर लेते हैं। अगर आपके पास iPhone six S, six S plus, seven, seven plus, eight, eight plus, iPhone SE two generation, iPhone SE third generation, तो इसका जो कॉस्ट है बैटरी का four thousand eight hundred thirty three rupees आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद आपका बैटरी replace करके देगा। पुराना जो बैटरी होगा वो आप नहीं ला सकते, वो एप्पल को भेजना पड़ता है, वो लोग ही रख लेगा। तो इतना कॉस्ट आपको देना पड़ेगा, सही तरीके से पैकेजिंग वगैरह करके देगा और टाइम लेगा। एक फ़ोन का मिनिमम दो घंटे टाइम लेता है। और अगर सर्विस सेंटर के अंदर और भी सारे काम है और पुराना जो डिवाइस लिया तो इस जगह पे थोड़ा लेट भी मिल सकता है, लेकिन मैक्सिमम एक दिन के अंदर ही आपको मिल जाएगा डिवाइस ज़्यादा से ज़्यादा। इसके बाद बात करते हैं आईफोन 10 से लेके आईफोन 13 प्रो मैक्स तक कितना इसका प्राइस है। तो अगर आपके पास iPhone 10, 10R, 10X, 10X Max, iPhone 11, iPhone 11 Pro, 11 Pro Max, 12, 12 mini, 12 Pro, 12 Pro Max और 13, 13 मिनी, 13 प्रो और 13 प्रो मैक्स, तो इनका जो बैटरी कॉस्ट है six thousand zero eighty one rupees आपको पे करना पड़ेगा। और आपका ये भी पुराना बैटरी रख लेने वाला है, नया बैटरी इंस्टॉल करके देगा और प्रॉपर तरीके से पैकेजिंग होगा। और ये भी आपको एक दिन के अंदर ही या दो से तीन घंटे के अंदर मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं iPhone 14 सीरीज, आईफोन 15 सीरीज, इसका कॉस्ट कितना है। अगर आपके पास iPhone 14, 14 plus, 14 pro, 14 pro max और आपके पास iPhone 15, 15 plus, 15 pro, 15 pro max है, तो इसका जो कॉस्ट है Six thousand seven hundred zero five rupees आपको पे करना पड़ेगा। तो ये जो कॉस्ट मैं आपको बताया पूरा इंडिया के अंदर देखेंगे तो यही प्राइस आपको देखने मिलेगा। मैंने फ़ोन करके जानकारी भी किया, उसके बाद मैं उनका वेबसाइट के अंदर जाके भी चेक किया तो यही प्राइस बताया। तो अगर आईफोन का बैटरी रिप्लेस करना है तो एप्पल ऑफिशियल स्टोर के अंदर जाएंगे तो थोड़ा प्राइस ज़्यादा है, लेकिन एप्पल ऑथोराइज सेलर के अंदर जाएंगे जो एप्पल ऑथोराइज सर्विस सेंटर, इसके पास काफ़ी कम है। एप्पल ऑफिशियल स्टोर के अंदर देखेंगे तो दस हज़ार है आईफोन 15 प्रो मैक्स का या फिर 14 सीरीज 15 सीरीज का, लेकिन एप्ट्रॉनिक्स के अंदर आपको मिल रहा है सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड, तो लगभग मान के चलिए तीन हज़ार आपका सेव हो रहा है। तो काफ़ी अच्छा डील है। तो इस जगह पे अगर बैटरी रिप्लेस करना चाहते हैं तो एप्पल ऑथोराइज जो सर्विस सेंटर है उनके पास जाइए। और ये जो प्राइस बताया पूरा इंडिया के अंदर मैक्सिमम यही प्राइस आपको देखने मिलेगा, या 200 से 500 रुपये इधर उधर हो सकता है, डिपेंड करता है सर्विस सेंटर के ऊपर, कौन सा सर्विस सेंटर के ऊपर गया है। तो इससे ज़्यादा कोई मेजर डिफरेंस आपको देखने नहीं मिलेगा। अगर इंडिया के अंदर है तो ये प्राइस आपको देखने मिलेगा। तो आप लोग जाके अपना बैटरी को रिप्लेस कर सकते हैं। और रिप्लेस जब कर लेंगे, करने के बाद प्रॉपर तरीके से चेक कर लेना साइड में कुछ डैमेज कुछ इशू इस तरह का है या नहीं। अगर है तो उसी जगह पे उनको बोल के उसको ठीक करा लेना। और कोई भी बैटरी जब आप रिप्लेस करते हैं तो इसके ऊपर तीन महीने का वारंटी आपको मिलता है, 90 डेज़ का वारंटी मिल जाएगा। 90 डेज़ के अंदर बैटरी के अंदर कुछ भी इशू प्रॉब्लम आता है तो वो लोग दोबारा फ्री कॉस्ट इसको ठीक करा के देगा। लेकिन इसके अलावा कुछ अगर होता है तो इसका जिम्मेदारी उनके पास भी नहीं है। तो आईफोन का बैटरी कब चेंज करना चाहिए और उसका कॉस्ट कितना है, एग्जैक्ट आप किस जगह पे जाइए और कौन सा सर्विस सेंटर के अंदर, जो भी डिटेल्स था इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आप लोगों के साथ मैं शेयर किया। आई होप इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.